हेलो फ्रेंट्स मैं धिर्यंद कुमार पाठक टेटोरियल लेडर से आज हम डिने पुनर सेयोजन तक्निक की विधी को पढ़ेंगे या परिछा में इसे समंधित कुश्य नाता है डिने पुनर सेयोजन क्या है सचित्र समझाईए बहुत महत्मूर प्रस्न हैं इंपॉर्टन प्रस्न हैं तो आज का हमारा टॉपिक भी ही है डिने पुनर सेयोजन डिने क कि DNA में किस प्रकार से पुनर से ओजन हो करके कि DNA का जी कोई खंड अलग हो करके नए खंड के जुड़ने की प्रक्रिया या नए खंड में अलग अलग विभाजन होने के पस्चात एक नया DNA का बनने का प्रक्रिया इस तकनीक में हम इसी चीज का अधिर करेंगे तो सौपर्थ की बार इंटर्चना करते हैं आज का हमारा टॉपिक है पुनर से ओजन डियाने की तक्नीक के साथ साथ जब यह तक्नीक का उपयोग किये जाता है तो उसमें कुछ पुच पार्ट भी होते हैं जो इस टेखनिक में भाग लेते हैं उस करते हैं इस ब्रहिण करते हैं कि पुनर सेओन डियाने के प्नियानत्र की इंजेंटिक के बारे में बात करें सकता हैं genetik इंजिनरिंग या पुनर संयोजन DNA तभी संभव हो सकती है जब इसके साथ कुछ साधन उपलब्द हूँ उन साधनों की उपस्ति में ही ये DNA पुनर संयोजन की तखनीक पूर्ण हो सकती है तो बोलता है ऐसे कौन-कौन से साधन है तो बोलता है प्रतिबंधन एंजाइम होस मतलब परजीवी तो ये साधन है जो DNA पुनर संयोजन की तखनीक को पूर्ण कराने में मदद करते हैं इन्हीं को हम एक साथ पुनर संयोजन के टेकनीक के मटेरियल्स या तखनीक के ओजार भी कह सकते हैं कि इस तक्नीक को पूर्ण कराने की ये मच आवाशक समागरी है या वजार है तूइ स्टार्ट करते हम परतिबंधन एंजाईम के बारे में परच्छ 수도 का अलग से प्रिशना सकता है परतिबंधन एंजाईम किसे कहते हैं समझाईए तो आईए हम समझने का प्रियास करते हैं प्रतिबंदन एंजाइम्स क्या है प्रतिबंदन एंजाइम्स इंगलिश को रेस्टिकेशन एंजाइम्स कहा जाता है इस्टिवर्ड निल एवं बर्नर ओर्नर विज्ञानिक के नाम है इस्टिवर्ड निलिन और बर्नर ओर्नर ने 1963 में इस्चीरिया कुलाई जिवानु में इस्चीरिया कुलाई बक्तिरिया में जिवानु भोजी की ब्रिधी को समझा और इन लोगों ने इनको दो अलग अलग अन्जाइम को नाम दिया या दो अलग अलग किया इस जिवानु भोजी की ब्रिधी को देखते हुए बोलता है एक अंजाइम ऐसा था जो DNA को टोड़ता था एक ऐसा था जो methyl को जोड़ता था तो बोलता है एक enzyme यह था कि जो methyl को जोड़ता है दूसरा enzyme ऐसा था जो DNA को क्या करता था कारता था, ये चीज अनको कहां से प्रात्त हुई, बैक्टिरिया कोलाई बैक्टिरिया जिवानु भोजी की बृध्री को देखते हुए उस एंजाइम को ने दो हिस्सों में, कौनसे एंजाइम को प्रतिवंधन enzymes को दो हिस्व में भी भाजित किया कि जो restication enzymes है या enzymes मिधाय समूं को जोडने का भी काम करता है और DNA को काटने का भी काम करता है उसके पसचाथ बाद वाले enzymes को यह जो DNA को काटता है इस enzyme को प्रतिवंधन endonuclease कहा गया और उसके पस्चाथ आज प्रतिबंधन एंजाइम से प्रतिबंधन एंडोनिकलियज एंजाइम लगभग 900 से अधिक एंजाइमसों की खोज इसके बारे में हो चुकी है और बाद में इसके बारे में जब अलग-अलग पदार्थों में इसका अधियन किया गया तो अगले वग्यानिक आते हैं HO, Smith, KW, Willox and T.J. Kelly इन वग्यानिकों ने 1968 में प्रतिबंधन एंडोनिकलियज को में नुकलियोटाइज अनुकरम अब आपको पता है जो आपने DNA का अधियन किया था तो वहाँ पर कुछ है निकलोटाइज के छारक पाये जाते हैं एडनीन, गवानीन, साइटोसीन, धाइमीन या अलग-अलग छाजो एक करम में अनुकरम में क्या होते हैं तो उन नुकलोटाइज अनुकरम को कार करते हुए प्रतिवन्धन नुकलियेज को अलग किया उस एंजाइम को अनुकरम से अलग किया और उन्होंने इस एंजाइम को एक नाम दिया किस एंजाइम को हम बात कर रहे हैं प्रतिवन्धन एंजाइम की इस एंजाइम को अलग करते हुए उसको नाम दिया हींजोटी नाम दिया कि अब जो यह हींडद लूति इसके बारे में हम प्रोसश पढ़ रहे हैं यह हींडद लूति आता उसे पहले में अब को संधा दिया कि हींड़ूति कहा से आया時間 कहा से आया और इसमें लिखा हुआ है तो हींड़ SECEND या प्रतिवrica नहीं में आप पहिए DNA को उस बिंदू पर काटते हैं माली ये डाइगराम बना हुआ है तो ये यहां से DNA अलग होए तो बोलता है DNA को उस बिंदू पर काटते हैं जहां पर 6 चारक के युग में एक विशेस अनकुरम में जुड़े हुए रहते हैं तो यहां पर देखिए 6 जो ये चारक है साइटोसिन, थाइमिन, एडनिन और ग्वानिन इसी परकार ये उपर भी ग्वानिन, एडनिन, थाइमिन और साइटोसिन ये चारक आपस में एक दूसरे के साथ यहां पर 6 चारक आपस में अनुक्रम में पाई जाते हैं और यहीं पर DNA को यह प्रतिबंधन एंजाइम्स क्या कर रहा है अलग कर रहा है उसके पस चाथ एंजाइम्स के जो नामकरण हुआ नामकरण में परंपराच अनुसार जैसे किसी एंजाइम्स का हम नाम देखते हैं य नाम का प्रसम सब्द जो होता है, वह बंस को बताता है, और दूसरा और तीसरा सब्द जो होता है, वह पूर केंद्र की कोच्का की उजाती से लिया जाता है, जैसे उदाहन के लिए हम समझने का प्रयास करें, सीरिय कोलाई इको आर आई सीरिय कोलाई या ry13 ry13 eko ri तो यहाँ पर जो eko ri है इस eko ri में जो word है r यह r जो हमको दिखाई दे रहा है यह r प्रभेज के नाम से लिया गया है किस प्रभेज से है ये और उसके पश्चाद दो नाम पहला ये रोमन सब्द लिखा हुआ है तो ये रोमन सब्द जो लिया गया है ये रोमन अंक उसके किसको दर साते हैं करम को दर साता है तो प्रतिबंधन एंजाइम्स जो होते हैं या प्रतिबंधन एंजाइम्स नुकलियेज कहे जाने वाले एं इनको हमने दो हिस्सों में बाटा किसको प्रतिबंधन एंजाइम्स प्रतिबंधन एंडोनुक्लिएज इसको हमने दो हिस्सों में बाटा एक हिस्सा बटा इसका एंडोनुक्लिएज दूसरा हिस्सा बटा एंडोनुक्लिएज दूसरा हिस्सा बटा एंडोनुक्लिएज DNA के छोर से, DNA के छोर एक छोर यह है, यह छोर यह है, तो बोलता है, DNA के छोर से नुकलियोटाइट्स को हटाता है, कौन? exonuclease और जो endonuclease है यह DNA को भीतर यह बीज वाला जो हिस्सा है यह भीतर बिसिस्ट इस्थलों को काटने का काम करता है कौन? endonuclease तो यहाँ पर आप देखेंगे प्रतिबंधन enzymes का दोनो exo और endonuclease DNA stands the same side vector vector मिस होता है समभाहग DNA उसको यहाँ से उसने divide किया हुआ है उसके पच्चाथ strictly end जब इस हिस्से को उसने यहाँ पर काटा तो यह हिस्सा देखें जी के बाद क्या लिखा तो मैंने AATTCC तो वह हिस्सा यहाँ पर अलग हो गया है AATTC यहाँ पर करता है उसके पच्चाथ joining up DNA at strictly end और जो अच्छोर वाला हिस्सा है उस छोर वाले हिस्से को फिर से यहाँ पर जोडने का पाप जो जो यहाँ पर आपके दियाने के छोर में जो निकलिो टाइट्स हैं उनको जोडनने का काम यहाँ पर उसी खंड में कर दिया जाता है इसी क्रिया को DNA, पुनर स्हेवजन टक्नीग भी कहते हैं या प्रतिबंधन एंजाइम का हम कार देख रहे हैं तो इस ही से को फार्मेशन आपदा, रिकॉम्बिनेटेंट DNA पुनर स्हेवजन, ड्याने, तक्नीग, प्रतिबंधन एंजाइम की यह क्रिया विरी है जिसको हमने समझने का प्रयास किया पहला प्रोसेस उसके पस्जात यह खंड यहां से कटा करने पस्जात जो 16 कुम था उसको अलग किया गया ओर जोटना थे खोर से उसको लाकर के हैं खंड से जोड दिया गया तो यहां पर टो जब DNA के G, A, T, T, C अनुकरम उपस्थित होता है तो E को R, I, DNA E को R प्रथम DNA DNA को छारों G और A के भी से तो G और A के भी से यहाँ पर छारों को काटने का काम करता है इसने कि यहाँ पकार G और A को काटा है यहाँ भी से यह काम किया प्रतिवंधन Enzymes Endonucleates और Exonucleates ने तो प्रतिवंधन Enzymes के बारे में हम समझने का प्रयास कर रहे हैं प्रतिवंधन Enzymes या प्रतिवंधन Endonucleates DNA अनुकरम की लंबाई के निरिच्छन के बाद प्रतिवंधन Enzymes काम करता है कि DNA की लंबाई मतलब उसको निरिच्छन करता है कि कहां पर मुझे इसको काटना है कि इस भाग समय यहां पर इसको काटूंगा उसका निरिच्छन करता है और जर्व करने के पस्षाथ जहां पर अनुकुलम उसको से लगता है पुसाइट कहा जाता है और यह पहचान लेने के पस्षाथ जब इस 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 जुड़ता है और दूइक कुंडलीनी की दोनों लडियों को अब दियाने में आपको पता है क्या सा पाये जाता है सरकरा फासफेज पेंटोस सरकरा पाई जाती है फासफेज समु पसित होता है तो यह आज उसके केंद्र है फासफेज समु के यह सरकरा के जो केंद्र है उसी स्थान को काटने का काम करता है प्रतेक प्रतिवंधन एंडो नुकलियज दियने में विशिष्ट रूप से पैली ड्रोमिक नुकलियो टाइड्स अनुक्रमों को पहचानता है और उसके पस्टाथ यहां से यह रच्छा क्रिया विधी के रूप में कार करता है रच्छा क्रिया विधी के रूप में काम कर रहा है है तो यह पुरी सिस्टम रोपा प्रतिवंधन रूपा नतला नतन तरह कहलाता है तो यह डिइन फुरुर स्योजड़न डियिएने के त究नीक और उसके और जाव के बारे मैं आपको बताया प्रतिवंधन एंज cambi में आपको बताया कौन-कौन से जावन के बारे में it बताया और किस प्रकार से DNA को काटने और जोड़ने का काम किया जाता है इस टेक्निक के माध्यम से उसको आपको बने बताया तो निश्ची दुब सापको समय में आएगा इससे संबंध ही तदी कोई कोई समस्या है तो कमेंट से में जरूर लिखें और उसकी उपर में वीडिय करूँगा धन्यवाद